वेलकम टुएजी एक्सामगुरू आज की वीडियो लेक्टर में हम बात करेंगे डाटा क्लेक्शन मेथड्स की डाटा क्लेक्शन मेथड्स जो है वो बहुत इंपॉटन्ट है रिसर्च टॉपिक के फौइंट वीष से इसे अकसर एक से दो सवाल आ जाते हैं का पेपर टू भी आपका ये कवर करता है तो डाटा क्लेक्शन मेथर्ट की बात करेंगे आज के इस टॉपिक में तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि डाटा क्लेक्शन होता क्या है वट इस डाटा क्लेक्शन लेकिन उससे पहले आप मुझे बता है कि डाटा क्या होता है मैं प अब हम बात करते हैं data collection की basically data collection जो है वो किस तरीके से data को gather किया जाए जो gather करने का process है जो information को gather करने का process है उसे ही data collection कहा जाता है the data collection is a process of gathering information from the all relevant sources to find a solution to be research problem बेसिकली जितने भी एक रिसर्च और रिलेवेंट सोर्से जितने भी रिसर्च के सोर्से हो सकते हैं वहां से जो इंफर्मेशन गैदर किया जाता है उसका जो तरीका है गैदर करने का जो इंफर्मेशन को एकत्र करने का संग्रह करने का जो डेटा को संग्रह करने का जो तरीक problem के outcome को evaluate करने में यानि कि जो समस्या के परिनाम है उसका मुल्यांक्तिन करने में यह मदद करता है कि एंड़ डाटा कलेक्शन मैथट जो है वो क्या करता है आपको लाव एक पर्षन टू कंड़क्ट एन एन्सर कंक्लूड एनसर टूदरिलेवंट कोशन जो आपका कोशन है जो पर्षन है आपका उसका उत्तर उसका समधान धूंदने में आपकी मदद करता है वो आपको उसके मदद उसमें मदद करता है और हम डाटा कि जब बात करते हैं तो यह किसी भी रिसर्च के लिए बहुत इंपंटन्ट है बिना डाटा के कोई रिसर्च नहीं हो सकती चाहे आप उसमें जाहे बात हो हम कर sms डाटा को सबसे पहले क्या करता है वह इंटिफाई करता है यह ढानी सिसे बेसिकली सब भी को पता है कि दो तरीकी के डाटा होते हैं, primary data, secondary data, लेकिन उन points की भी हम बात करेंगे कि कहां लोगों को confusion हो जाती है, data primary और secondary data में कैसे वो differences करने में चूक जाते हैं, कहां कौन सा data primary होगा, कौन सा data secondary होगा, तो इस की भी हम बात करेंगे, तो जब हम types of data की बात करते हैं, तो two types of data होते हैं, primary data and secondary data, primary data, basically raw data, वो data होता है, जो researcher जो है, वो first hand, वो खुद उसको directly, जो है, वो directly gather करता है, वो directly, जो है, first hand sources से, जो data है, उसको प्राप्त करता है, चाहे वो experimental के थुरू हो, या फिस survey है, या observation, इन method का use करके, survey, experiment, observation, इन method का use करके, जो researcher है, वो first hand sources से data को collect करता है, यानि, जब researcher direct, जो है, वो respondent से information लेता है, या observe करता है, किसी चीज़ को, या experiment करता है, तो वो जो data होता है, first hand, जिसको first hand data कहते हैं, वो उस data को primary data कहा जाता है, यानि first hand data, primary data के two types होते हैं, quantitative and qualitative, quantitative data and qualitative data, अब quantitative and qualitative data क्या होता है, quantitative data, basically वो data होता है, जिसको quantify किया जा सके, quantitative data कौन सा data होता है, जिसको quantify किया जा सके, जिसमें mathematical calculation को use किया जा सके, यानि numbers में, जब data numbers में हो, तो उसे हम कहते हैं, quantitative data, यह कैसे collect होता है, यह through a close ended questionnaire से collect हो सकता है, correlation, regression से method यूज किया जा सकता है, जिसमें mean यूज किया जा सकता है, median और mode यूज किया जा सकता है, तो ऐसे data को quantitative data कहते हैं, बहुत ही simple, अगर इसको भासा में आप समझेंगे, तो आप यह समझी कि, जो quantitative data होता है, जो numbers में, जिसको हम numbers में quantify कर सकें, बहुत simple है, जिसको हम numbers में quantify कर सकें, जैसे number of people, age group, age different age, जिसको भी हम numbers में quantify कर सकें, वो quantitative data होगा, number of sales, तो sales कितना हुआ, या फिर हम बात करें कितने लोग participate किये किसी program में, तो यह सब numbers में हैं, तो जिसको भी हम numbers में major कर सकते हैं, जिसको numbers में major कर सकते हैं, यानि mathematical जिसमें calculation लगा सकते हैं, correlation, regulation लगा सकते हैं, close ended questionnaire कर सकते हैं, तो उनको हम quantity data कहते हैं, qualitative data, जो हम qualitative data की बात करते हैं, तो qualitative data में mathematical calculation involved नहीं हो सकता, इसमें ये quality based होता है, ये quantify इसको नहीं किया जा सकता, इसको quantify नहीं किया जा सकता, और ये mathematical calculation इसके अंदर use नहीं हो सकता, इसे quality की बात की जाती है ना कि quantity की बात की जाती है, अक्सर बहुत सारे example कहते हैं कि quality पे focus करो, quantity पे नहीं, तो वो जो example है, तो वो जो quantity है, क्योंकि quantity को easily measure किया जा सकता है, लेकिन quality को measure नहीं किया सकता, इस method is closely associated with elements that are not quantifiable, जिसको quantify नहीं किया जा सकता, qualitative data collection method जो है, उसमें interviews है, question IR है, observation है, case studies है, यह सारे इसके data collection के, इसके method है, अब खुद देखें कि आप interviews अगर किसी का ले रहे हैं, आप उस interview में एक घंटे का आपने in-depth interview लिया, आप कैसे quantify कर सकते हैं, कि उसने किस topic पे क्या बोला, नहीं बोला, आप कैसे quantify कर सकते हैं, तो उसको आप quantify नहीं कर सकते हैं, तो यह जो method है, quality based होता है, quality based को qualitative data कहते हैं, peer review and other aspects of research, कहां कहां पे हो सकती, जादतर बाइसने, जो है, researcher कहां पे in-part में करता है, जब वो परियोगतात्मक design, data visualization, या data व्याख्यान, या सहकर्मी समिक्षा, peer review, और अनुसंधान के अन्ने पहलों में पूरुवागरेस से बचना होता है, और यहां यहां पे chance से ज़्यादा रहते हैं, कई बार आपके सवाल इसी तरीके से पूछ लिए जाते हैं, कि किस research के किस हिस्से में बाइस होने का ख करते हैं, उसको interpret करते हैं, तो या हम data को select करते हैं, तो ऐसी जगवों पर बाइसनेस के खत्रे जादा होते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए, हमारे research को निस्पक्ष रहना चाहिए, या objectivity रहना है, यह भी आपस में relate करता हुए, next integrity को देखें, अखंडता की बात करें, अखं fulfillment and promises, fulfilling arrangement and promises, आपको क्या करना चाहिए, कि आपकी जो इमानदारी है और सच्चाई है, उसको सुनिश्चित करना है, ऐसा नहीं कि आप जूटी कहानी, जूटे वादे, जूटी बाते बनाएं और इस तरीके से आप research को करें, research में बिल्कुल भी इस तरह की चीज़ों के लिए जगें नहीं होती, और history की बात, यहां भी भी आप इसी से जोर सकते हैं, कि यहां पे क्या है, कि लाभारती और उतर दाता हूं के साथ आपको इमानदार होना चाहिए, यानि आप जो research कर रहे हैं, तो उसमें आपको biased नहीं हो, यहां भी वही बात आजागी, biasness की बात आज किसी को भी आप ऐसे किसी कारे प्रणाली का इस्तेमालना करें, जिससे के आप research के अंदर biased हो जाएं, या फिर आप false information provide कराएं, या आप जूट बोलकर participant को इसमें सामिल कराएं, यह भी इसी की बात है, कि आप जूट बोलकर सो, और कारे प्रणाली के बारे में इमानदार हो जाएं, वो direct हो या indirect हो, उनके साथ भी इमानदार होना चाहिए, inform concern मैं इसी की बात करता था, कि बहुत ज्यादा, इससे सवाल भी बहुत ज्यादा आते हैं, inform concern का मतलब है, कि जब आप किसी को इसमें सामिल कर रहे हैं, कोई वैक्ती है, उसको सामिल कर रहे हैं, अपने research में अपने सोध में, तो उससे पहले जो है, आप सहमती जरूर ले, कि वो इसमें सामिल होना चाहता है, या नहीं सामिल होना रहे हैं, सूचित सहमती जो है, उसके लिए बहुत अनिवार रहे, important है, और सूचित सहमती अनुसंदान में भाग लेने के लिए व्यक्ति के स्वायत अधिकार से संबन नहींते हैं, मतलब उसके पास ये rights होने, autonomous, उसके पास rights of the individual to participate in the research, परतिभागी को नुसंदान के उद्देश से उसकी भूमिका, उसके लाभ हानी आदी के बारे में सूचित करना, यानि ये भी जरूरी है कि आप उसको डिटेल में बता दें, इसको जरूर बता दे, respect the personal respondent, जिसकी बात अभी हम उपर कर रहे थे, कि परतिवादी का सम्मान, जो व्यक्ति है, जो respondent है, उसका सम्मान, उसकी स्वैतत्ता का, इसमें जिसके लिए आउशायक है कि लोग अपने व्यक्तिकत लक्षों के बारे में विचार विमर्ष करने मे सक्षम है, उसके साथ आत्म निन्य की उनकी छमता का सम्मान किया जाना चाहिए, ऐसा नहीं हो कि मतलब सामने वाला जो अपनी बाते कह रहा है, आप उसको reject कर दे के नहीं आप गलत कह रहे है, आप ऐसे नहीं ऐसे बोलो, आप उसको pressurize भी नहीं कर सकते, वो जो कह रहा है, आपको उसको accept करना होगा, और उसको यह नहीं लगना चाहिए, कि उसके साथ जो है, उसको सुरक्षा भी परदान की जाए, यह उसको ऐसा ना लगए कि वो आपको बोल कर असुरक्षित महसूस कर रहा है, secondary data collection method, जो है, basically, क्या होता है, secondary data collection वो method होते है, जहाँ पर researcher खुद किसी data को collect नहीं करता, बलकि कोई और व्यक्ति अपने किसी purpose दे उस data को collect करता है, और जो researcher है, वो उसके किसी काम आ जाए, उसका कुछ पार्ट उसके कोई काम का होता है, तो वो उसको use कर लेता है, like secondary data में magazines है, newspapers है, book है, general है, यह सारी चीज़े आ जाती है, या फिर इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़े जो published और unpublished data, इसको दो पार्ट में आप कह सकते है, secondary data में published और unpublished data, क्या होता है published और unpublished उसके भी बात करेंगी, अब यह आप समझे कि secondary data collections क्या होते है, आप ध्यान से देखेंगे, तो जो magazine है, वो magazine जो company है, या जो editor है, उसने अपने अलग purpose से उसने उसको लिखा है, newspaper ने अपने अलग purpose से वो publish होता है, book का purpose अलग है, general का purpose अलग है, अब उसमें researcher के कोई part, कोई एक छोटा सा part उसके काम का है, या उस पे वो study करना है, तो वो secondary ह नहीं होगा, क्यों, क्योंकि वो उसका purpose अलग था collect करने का, अब news में कोई report छपी है, कोई report है, वो report newspaper में किसी newspaper में छपी है, अब उसको आप क्या चाहिए, अब उस report को आप अपने research में use कर दें, उस base पे अपने research में उसको use कर दें, तो ये secondary है, ये क्या हो गया, secondary है, secondary को दो पार्ट में मैंने जैसा कि पहले भी बोला कि secondary को दो पार्ट में divide किया गया है, एक है आपका published और दूसरा है unpublished data, published data में government publications, public record, history and aesthetical document, business document, technical and trends, generals, ये सारी चीज़े जह है published data, जो भी data published हो चुका है, जो पहले से published है, वो उसको हम published data कहते हैं, और unpublished data वो होते हैं, जो कई बार बहुत सारे document जो published नहीं होते हैं, जैसे किसी की personal diary, letters या unpublished bibliography, तो इस तरह की चीज़े, जब इस तरह की चीज़े आपको use करते हैं, अपने research में, जैसे आपने मान लिया कि महात्मा गांधी के letters में, महात्मा गांधी ने कितनी बार जो है महात्मा गांधी ने letter लिखा है, और उस पे आप study कर रहें, आप उस letters पे कर रहें, वो published नहीं है, वो किसी museum में आपको मिल सकता है, किसे संग्राले में, आपको वासानी से मिल सकता है, तो वहां से आपने study किया और उस बेस पे आपने research किया, तो वो unpublished data का part होगा. कुछ major points हैं, हम दोनों में compare कर लेते हैं, primary and secondary data में, क्या-क्या होते हैं, तो basically हम दोनों की definition देखें, तो primary data is collected by researcher, first-hand experience होता है, researcher खुद इसको collect करता है, और अपने purpose से करता है, अपने particular research project को लेकर इसको research करता है, secondary data वो होता है, जो having already collected by another purpose, वो किसी और purpose से पहले ही collect किया जा चुका है, लेकिन यहाँ पर researcher क्या कर रहा है, उसको researcher अपने लिए सिर्फ यूज कर रहा है, main sources अगर देखेंगे, तो interview से primary data कहां से आएगा, interview से आएगा, service से आ सकता है, question air से आ सकता है, field observation से आ सकता है, experiment से आ सकता है, action research से, case study से यह आपको बिल सकता है, वहीं आप बात कर करेंगे, secondary data की, तो previous research, mass media product, government reports, official statement, web information, historical data, यह सारे sources है, secondary data के, date time की बात करेंगे, तो real time data होता है, researcher को जब ज़रूरत होती है, उसी वक्त वो collect करता है, वो particular अपने एक research topic को जब decide करता है, उसके बाद उसको study करने के लिए real time में इस data को collect करता है, जबकि यह already पहले से collected होता, यह past data होता है, यह already किसी ने अपने purpose से use किया होता है, हम उसको secondary टॉर पे use कर रहे होते हैं, specific to the researcher need की अगर हम बात करेंगे, तो always specific to the researcher need, हमेशा researcher की need के according यह data collect किया जाता है, यानि आप अपने research objective और research question को ध्यान में रखके ही data को collect करते हैं, ठीक है, लेकिन यहां secondary data में यह not specific to the researcher यह आपके researcher need को लेकर नहीं होता है, क्योंकि secondary होता है, already किसी ने अपनी primary need को fulfill करने के लिए किया होता है, आप उसका कुछ part लेते हैं, तो पूरा जो proper specific नहीं हो सकता हो, cost की बात करेंगे, यह expensive होता है, क्योंकि researcher को खुच जाकर उसको data को collect करना परता है, या अपने resources क इस्तमाल करके उसको collect करना परता है, secondary data में already किसे ने collect किया होता है, तो researcher को तो वो बस easily कहीं से available हो जाता है, वो उसको access कर लेता है, बस access कर लेता है, तो यह low cost होता है, या फिर फिरी में भी होता है कई बार, primary data पे पूरा high level of control होता है, researcher का researcher उसको पूरा control करते हैं, लेकि secondary level में उसमें जो researcher का control है, वो कम होता है, क्योंकि वो data already किसी और ने उसको control किया होता है, time consuming, more time consuming, क्योंकि primary data में researcher बार बार जाएगा, collect करेगा, वो अपना time देखेगा, interviews के लिए appointment लेगा, या उसके बाद observation है, तो observe करेगा, तो यहाँ पे जो है, उसको ज्यादा time लगता है, जबकि यहाँ पे कम time लगेगा, क्योंकि बस उसने specific resources देखने है, उसको जहाँ resources मिल गए, वो उसको वहाँ से consume कर लेगा, तो यहाँ पे less time लगेगा, देन उसके बाद अगर हम बात करें कि इस पे पूरे rights honors, इसकी ownership जो है, वो primary data की researcher के पास होती है, वो information remain hidden from the competitor, competitor से वो information को hide रख सकता है, क्योंकि वो उसकी information है, उसका data है, यहाँ पर जो है, यह open platform पे होता है, कोई भी, जैसे आपने उसको access किया, उसी तरीके से कोई भी उसको access कर सकता है, तो इस पे आपकी ownership के साथ साथ औरों की भी ownership हो सकती है, capability more capable to solve a specific, क्योंकि particular specific problem को ध्यान में रखकर ही data collect कि गया है, तो इसको easily solve किया जा सकता है, जबकि यहाँ पर specific problem को ध्यान में रखकर नहीं data को gather किया गया है, तो इसके अंदर less capability होती है, किसी भी problem को solve करने की, उमीद है, वीडियो आपको पसंद आई होगी, आज के इस वीडियो में इतना ही, और next time, फिर हम next topic पर बात करेंगे Thank you